शीशे जैसी साफ सडकें, हर्याली और खुबसूर्ती ये कहानी है दस लाख की आबादी वाले मैसुरू शहर की एतिहासिक एहमियत रखने वाला मैसुरू स्वचता के लिहाद से भी भारत का एक महतोपूर्ण शहर है मैसुरू कुछ चुनिंदा शहरों में से एक है जिसने वर्षों पहले खुले में शौच से मुक्ती पाली थी पर उसके बाद भी पबलिक टॉइलेट्स को अपग्रेड करने का काम बदस्तूर चलता रहा और आज इन शौचालेयों में सुविधाईं देखते ही बनती हैं ये सीटी आहट है उस पाली पाली में देखते ही हैं दोर टू दोर गार्वेच कलेक्शन टीम की जो साल के 365 दिन हर सुबह यां हर घर से कच्रा लेने आती है और लोगों का जीवन सरल बनाती है अब दस अजार घरों का ये कच्रा पहुचाया जाता है इस Decentralized Waste Management Plant में जहां गीले कच्रे को खाद बना कर और सुखे कच्रे को 26 कैटिगरीज में सेग्रेगेट करके बेच दिया जाता है यहां हर स्तर पर और गैनिक कमपोस्टिंग का दाम चल रहा है फिर चाहे वो बड़े-बड़े और्गैनिक कमपोस्ट प्लांट्स हों या देवराज मार्केट जैसे बाजार, घर हों या सोसाइटीज और साइट कमपोस्टिंग अब लोगों के जीवन का हिस्सा बन गई है और जैवी कमपोस्ट की उर्वरक्ता का वरदान पाकर यहां के बंचर मैदान भी हरे भरे पारकों और भागों में तबदील होने लगे है कई जगे सेल्फी पॉइंट्स भी बनाए गए हैं जहां स्वच्चता के प्रती चाग रुपता भी है और पिकनिक का मज़ा भी जिससे ये लोग अपने मोबाइल में फोटोस के साथ साथ अपने दिलों में स्वच्चता का संदेश लेकर वापस जाते हैं पोरू कर्मियों के लिए भी गलफ्स, मास्क और बूट की विवस्था की गई है कईयों को अपना पक्का घर मिला है और किसी की आयब बढ़ी है सफाई का ये सिलसिला समय का मोहताज नहीं पोरू कर्मिकाओं के चेहरे शिफ्ट के हिसाब से ज़रूर बदल जाते हैं पर स्वचता के प्रती समर्पन रात को भी कम नहीं होता और यही कारण है कि मैं सुरू देश भर में अपनी सुचका की चमक बिखे रहा है